Biology Axis channel में आपका स्वागत है। मैं हूँ S.K.SINGH और आज आपको graduation first part BSc zoology के लिए, इसके अलावा NET EXAM के लिए एक टॉपिक लेकर आया हूँ, जिस टॉपिक का नाम है ALTRUISM। जिस टॉपिक को हम लोग आज अध्ययन करेंगे कि ALTRUISM होता क्या है। ऐसे तो ALTRUISM कहें या इसको परोपकारिता कहें, ये दोनों बात एक ही है। ALTRUISM और परोपकारिता से एक संबंध है और इसी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। चलिए, ALTRUISM होता क्या है? परोपकारिता जो होता है, प्राणी स्वभाव से जानते हैं कि ह्यूमन जितने भी हैं वो स्वभाव से स्वार्थी माना जाता है। यह धारणा मनुष्यों के बारे में प्रचलित है। व्यक्ति जो कुछ भी करता है उसके पीछे उसका स्वार्थ या निजी उद्देश्य छिपा रहता है, परंतु यह पूर्णतः सही नहीं है या सत्य नहीं है। मनुष्य अपन अपने जीवन में प्रायः ऐसी भी कार्य करता है जिसका संबंध उसके स्वार्थी पूर्ति से नहीं होता, बल्कि दूसरों की सहायता पहुंचाने से होता है। ऐसे व्यवहार को परोपकारी व्यवहार कहा जाता है। जैसे किसी की सहायता करना, किसी का दुख बांट लेना, किसी की संतुष्टि के लिए स्वयं को कष्ट में डाल देना, ये सारा चीज़ जो है परोपकारिता का एक विशेष लक्षण है। बैरन के अनुसार क्या कहा गया कि बिना स्वार्थी को दूसरे के कल्याण के प्रति चिंतित होना ही परोपकारिता कहा जाता है। मतलब that means इसका मतलब ये हो गया कि ALTRUISM is a ALTRUISM is a selfish concern of the welfare of other. एक दूसरे की सहायता करने से लोगों के बीच आपसी मतभेद जो होता है वह कम होता है। परोपकारिता व्यवहार की निरर्थक कुछ है, जैसे सहायता के लिए पुकार, क्राई ऑफ हेल्प। जब कोई व्यक्ति मुसीबत में होता है तो वह सदा वह सदैव सहायता के लिए किसी को पुकारता है। जैसे कोई व्यक्ति घायल हो जाता है तो वह सहायता के लिए लोगों को पुकारता है या आवाज़ लगाता है। अनेक लोग उस व्यक्ति की आवाज़ सुनते हैं, परंतु हर व्यक्ति सहायता के लिए नहीं आता। जो व्यक्ति सहायता के लिए आते हैं उसे परोपकारी व्यक्ति कहते हैं। तो समझ रहे होंगे किस तरह से परोपकारिता को दिखाया जाता है। उसी तरह से दर्शक प्रभाव, जब कोई व्यक्ति घायल हो जाता है तो वहाँ अधिक भीड़ हो जाती है, परंतु लोग सहायता के लिए बल्कि लोग एक दूसरे को देखते हैं। जब कोई एक या दो व्यक्ति की सहायता के लिए आगे आते हैं तब बाकी लोग भी सहायता के लिए आगे आते हैं। आप लोग खुद सोच लोग सहायता के लेंगे कि सहायता के लिए क्यों आगे नहीं आते। उसे इस बात का भी डर होता है कि सहायता करना अच्छी बात है या गलत बात है।
समय की कमी, लोगों के पास समय कम होता है, जो अभी के समय में देखा जाता है कि लोग क्यों जो है, लोगों के पास जो है, लोग सभी लोग अपने आप में व्यस्त हैं। तो ऐसे कंडीशन में ALTRUISM किस तरह से दिखता है, लोगों के पास जब समय का कम होता है तो लोग जो है ज़रूरतमंद लोगों की सहायता नहीं करते हैं। आम लोग इस, इसमें व्यस्त हो जाते हैं और उन्हें किसी अपरिचित का दुख ही नहीं दिखाई देता है। सहायता करने से पहले व्यक्ति बार बार सोचता है कि अगर मैं सहायता करता हूँ तो मुझे कोई परेशानी तो नहीं होगी। यही चीज़ देखने को मिलता है। सामाजिक उत्तरदायित्व भी होती है, अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है। कुछ व्यक्ति ऐसे होते हैं जिसमें मानवीय भावना एवं सामाजिक उत्तरदायित्व की भावना अधिक होती है। जीवों पर दया करना, गरीबों को सहायता करना, संकट में फंसे व्यक्ति की सहायता करना, ये सारा चीज़ जो है ये होता है। कुछ प्रजाति के बारे में बात करेंगे कि परोपकारिता व्यवहार पर प्रजाति का प्रभाव आज के युग में और भी बढ़ गया है। लोग एक दूसरे की सहायता जाति या धर्म देख के भी करने लगे हैं, जो कि अभी वर्तमान समय में देखने को मिलता है। व्यक्ति पीड़ित, व्यक्ति पीड़ित का लिंग, परोपकारिता व्यवहार किस बात पर निर्भर करता है कि पीड़ित व्यक्ति किस लिंग का है। यदि वो महिला है तो संकट में पड़ जाने पर उसकी सहायता के लिए पुरुष लोग अधिक आगे आते हैं। तो रास्ते में गाड़ी खराब हो जाने पर पुरुष यात्री महिला को अधिक सहायता करते हैं तथा पीड़ित पुरुष की सहायता के लिए कम लोग आते हैं। यही देखने को मिलता है। उसी तरह से मूड की बात करें, जब व्यक्ति खुश होता है तो वह अच्छा अधिक सहायता करता है और किसी की सहायता करने में रुचि लेता है। उस समय व्यक्ति की सोच धनात्मक होती है। तथा जब दुखी व चिंता में होता है तो वह सहायता में कम रुचि नहीं लगता है। इस समय व्यक्ति की सोच नकारात्मक होती है। तो इस तरह से इन सारी बातों के बाद ये निष्कर्ष आता है कि एक व्यक्ति की गतिविधि है जिसका उद्देश्य किसी अन्य व्यक्ति को देखभाल करना, उसकी भलाई करना, उसके हितों को संतुष्ट करना, एक परोपकारी एक व्यक्ति होता है जिसकी नैतिक अवधारणा और व्यापार और व्यवहार एकजुटता और चिंता पर आधारित होती है। पहले उस लोगों के बारे में उसकी भलाई, उसकी इच्छाओं का पालन और उसकी उन्हें सहायता प्रदान करने के बारे में एक व्यक्ति के परोपकारी को परोपकारी तब बुलाया जा सकता है जब दूसरों के साथ उसकी सामाजिक बातचीत में अपने स्वयं के लाभ के बारे में कोई स्वार्थी विचार ना आए। तो इन बातों पे हम लोग चर्चा करते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि ALTRUISM के बारे में जो है क्या कहता है, हमारा जो टॉपिक है वो क्या बताता है कि ALTRUISM is an individual give up to sacrifices some of its own reproductive potential to benefit another individual. अपने फायदे के उद्देश्य से देखते हुए ALTRUISM एक ऐसा BEHAVIOURB होता है जिसमें अपना त्याग को देखते हुए, अपना, अपना लाभ या हानि बिना सोचे हुए हम अगर मदद करते हैं तो ये चीज़ ध्यान देने वाली बात होती है। One individual of a group Of gives an alarm to call warn other individual. अगर किसी एक इसमें जानवर या कई सारे पक्षी या जीव ऐसे भी होते हैं जब दूसरा ऑर्गेनिज्म उसके सहायता में होता है तो उसको किसी तरह से अलार्म करके सूचना देता है कि तुम जो है खतरे में हो। अपने जान को खतरा में डालकर दूसरे को सुरक्षित बचा लेना, ऐसे गुणों को ALTRUISM के नाम से जानते हैं। Even through the call में अटैक द प्रीडेटर टू, ऐसे कंडीशन में बचाने का, जो दुश्मनों से बचाने का, प्रीडेटर से बचाने का काम करते हैं, उसके लिए कुछ खास तरह के सिग्नल देने का काम करते हैं। Helping behaviour which is existing below social group, ये जो मदद करने का जो गुण है खास करके कुछ सोशल जीवों में देखने को मिलता है। Increase the fitness of other individual, इससे क्या होता है कि अगर इसके लिए सबसे बड़ा गुण होता है कि इससे फिटनेस जो है एक दूसरे ऑर्गेनिज्म को प्रभावित करता है। This kind of behaviour increase the fitness. अगर परोपकारिता, परोपकारिता की वजह से लोगों के अंदर जो फिटनेस का गुण होता है, सेक्रीफाइस का जो गुण होता है, वो ज़्यादा प्रचलित होता है। सोशल इंसेक्ट में इस ये गुण सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है, जैसे चींटी के अंदर, वेस्प के अंदर, बी के अंदर, टर्माइट्स के अंदर, ये सारे ऑर्गेनिज्म के अंदर यह गुण देखने को मिलते हैं। Most of female do not reproduce core from sisters. कुछ ऐसे भी जीव होते हैं जो uh, अपने बिल्डिंग को बचाने के लिए, अपने घोंसला को बचाने के लिए जो है सहायता करने का काम करते हैं, प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। Group living birds, mammals, primates. Primates किसको बोलते हैं? जिसमें जिसमें मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है, तो मंकी है, ह्यूमन है, इनके अंदर। इसके अलावा जो है कुछ और भी जीव है जिसके अंदर जो सिग्नल के माध्यम से दूसरों को परोपकारिता को दिखाता है। अब आता है टॉपिक फिटनेस। फिटनेस क्या होता है? किसी भी ऑर्गेनिज्म के लिए पॉजिटिव इफेक्ट फिटनेस पॉजिटिव होता है तो वो इसका इफेक्ट पॉजिटिव, अगर हम उसके भलाई के लिए कर रहे हैं तो उसका इफेक्ट पॉजिटिव होता है। एक होता है निगेटिव, जब दूसरे को हम पूरी तरीके से नुकसान ही कर देंगे, जैसे पैरासाइट के अंदर क्या होता है, दो बॉडी होता है, एक होता है होस्ट बॉडी और दूसरा होता है प्रीडेटर। प्रीडेटर तो प्रीडेटर क्या, प्रीडेटर क्या हो गया, ये होस्ट बॉडी पे डिपेंड रख के इसको, इसको नष्ट ही कर देता है और इसको से भोजन मिलता है। तो ये परोपकारिता गुण नहीं हो गया कि इसको हम परोपकारिता गुण नहीं कर सकते, क्योंकि दूसरा तो लॉस्ट ही हो गया। अपने को सुरक्षित रखते हुए दूसरे को बचा लेना ये है रिप्रोडक्टिव सक्सेस। अगर फिटनेस किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर पॉजिटिव होगा तो इससे क्या होगा, उसकी ग्रोथ अच्छी होगी, वह दुनिया में सर्वाइव करेगा, उसका जो जनरेशन है वो वह डेवलप करेगा। अब दो तरह के फिटनेस यहाँ पर देखने को मिलता है, एक होता है डायरेक्ट फिटनेस, एक होता है इनडायरेक्ट फिटनेस। डायरेक्ट फिटनेस क्या है कि अगर पेरेंट है, माँ बाप है, तो आपके बच्चों को डायरेक्ट तरीके से सपोर्ट करने का काम करते हैं, डायरेक्ट तरीके से देखने का काम करते हैं, तो ये जो होता है ये डायरेक्ट फिटनेस कहलाता है। एक होता है इनडायरेक्ट, जैसे आपके रिलेटिव हो गया, आपसे जुड़ा हुआ नहीं है या आपके सोसाइटी में रह रहा है, वो आपको मदद कर रहा है, तो ऐसे कंडीशन में यह अन इनडायरेक्ट फिटनेस के रूप में जाना जाता है।
जिसमें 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 हो सकता है कि इसके पीछे जो होगा वह सेल्फिशनेस होगा, स्वार्थपन होगा कि हम आज मदद कर रहे हैं, कल होके हमको मदद करेगा। तो ये हमारे जेनेटिकली रिलेटेड नहीं रहते हैं, नॉट जेनेटिकली रिलेटेड. लेकिन जो डायरेक्ट फिटनेस होते हैं वो हमारे खून से डायरेक्ट जो है जीन से जुड़े हुए होते हैं। फिटनेस जो होता है एक कॉलोनी के फॉर्मेशन के लिए दोनों तरह के जीव चाहिए, एक ALTRUISM BEHAVIOURB वाला मतलब परोपकारी लोग भी चाहिए और सेल्फिशनेस चाहिए। जैसे एंट के अंदर या वेस्प के अंदर या बी के अंदर क्या देखने को मिलता है कि अलग-अलग तरह के जो होते हैं। अब उसमें वर्कर है तो वर्कर पूरी तरीके से सपोर्टिव होता है, उसके अंदर परोपकारिता का गुण होता है। लेकिन ड्रोन हो गया, क्वीन हो गया, वो केवल लेने के उद्देश्य से करता है, उसमें जो है दूसरी तरह की भावना होती है। तो वहाँ पर परोपकारिता और सेल्फिशनेस एक कॉलोनी के बनाने के लिए दोनों की जरूरत होती है, सेल्फिशनेस की भी और परोपकारिता की भी। एक परोपकार और एक और स्वार्थीपन, ये दोनों की जरूरत होती है। क्योंकि अगर खाली परोपकार भी रहेगा तो भी परिवार को चलाना संभव नहीं है और, और केवल स्वार्थीपन रहेगा तो भी संभव नहीं। तो दोनों एक परिवार के फॉर्मेशन के लिए ज़रूरी होता है। अब जैसे हमारे जो रिलेशन है उस रिलेशन को समझने के लिए, जैसे पिता और पुत्र, इस पिता और पुत्र का रिलेशन है तो उसके लिए हम लोग जो है ये ज़्यादा क्लोज होता है, इसलिए हम हाफ बिहेवियर के माध्यम से उसको रिलेटिव के माध्यम से जानते हैं। जैसे अब कोई जैसे ब्रदर है, ऑफ स्प्रिंग है, बच्चा है, ब्रदर है, स्टेप ब्रदर, तो इस सब के लिए जो है हाफ का यूज किया जाता है। लेकिन जो जेनेटिक जैसे जैसे हमारी दूरी बढ़ती है, जैसे मान लीजिए कजन है, तो ऐसे कंडीशन में रिलेशन थोड़ा सा ज़्यादा डिस्टेंस होता है, जेनेटिकल ज़्यादा दूरी है, तो वन बाई फोर्थ यूज किया जाता है। इसका इस, इसका यूज आगे मिलेगा। इसके अलावा जो है और भी दूर का रिलेशन है, तो ऐसे कंडीशन में दूर, बहुत ज़्यादा दूर के रिलेशन में वन बाई एट का भी प्रयोग किया जाता है। तो जेनेट दो तरह के हो गए, एक हो गया जेनेटिकल रिलेटेड और दूसरा हो गया जेनेटिकल अनरिलेटेड। तो जेनेटिकल रिलेटेड में हम करीबी को दिखाते हैं। एक व्यक्ति थे जिसका नाम था जे बी एस हेल्डन, जिन्होंने सन के लिए वन बाई टू दिया गया था। इनके, इन्होंने बताया क्या कि anything which increase your success, कोई ऐसा चीज़ जो आपके सक्सेस को बढ़ाता है टुवार्ड्स द लाइफ, आपके जीवन में, ऑल्सो इंक्रीज योर फिटनेस, जिससे आपकी फिटनेस की आपकी गुणवत्ता बढ़ती है। म-, मतलब एक व्यक्ति अगर फिट होगा तो क्या होगा, उसके अंदर ग्रोथ बढ़ती रहेगी, उसका रिप्रोडक्टिव लाइफ ज़्यादा बेहतर होगा, वो इस पृथ्वी पर रहने के लिए सक्सेस माना जाएगा या अपने आप को सर्वाइव करता रहेगा। तो fitness, your fitness to change the reproductive, ठीक है, अगर आप फिटनेस रहेगा तो आपका जो वंश होगा या रिप्रोडक्टिवली भी जो होगा आप बेहतर तरीके से विकास कर सकते हैं। Reprodu-, reproduction change increases जो है produce more number of eggs, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आप फिट रहेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में एग प्रोड्यूस करेंगे, ज़्यादा आप रिसोर्सेज का प्रयोग करेंगे। इसका मतलब ये हो गया कि अगर दो ऑर्गेनिज्म है तो दोनों को अपने आप को फिट रखने के लिए क्या होगा, सबका साथ और सबका विकास, मतलब सब एक दूसरे के साथ जुड़कर एक दूसरे का विकास करने का काम किया जाएगा। जैसे अब मान लीजिए इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि अगर आपके, आप किसी चीज़ खाना को ढूंढने में आपकी 50 कैलोरी एनर्जी लॉस्ट हो गई, अब एनर्जी लॉस होने के बाद आपको एनर्जी मिला 120 कैलोरी की बेनिफिट हुई, तो इसके लिए फॉर्मूला दिया गया है सी, सी बी आर। सी का मतलब हो गया कॉस्ट, बी का मतलब हो गया बेनिफिट और आर का मतलब हो गया रिलेशन। कॉस्ट, बेनिफिट और रिलेशन। अब मान लीजिए कि आपको जाने में कॉस्टिंग 50 हो गया और आपको एनर्जी जो हो गया वो 120 हो गया, तो ये हमेशा इससे ज़्यादा होना चाहिए, तभी आप, तभी आप में ALTRUISM के बिहेवियर को देखने को मिलेगा। मतलब 50 है और उससे अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा होगा, मतलब 120 के करीब या एक, एक भी ज़्यादा होगा, तो ऐसे बिहेवियर ALTRUISM कहलाता है। लेकिन अगर ये 50 है और ये 40 हो जाए या 49 भी हो जाए तो ये बिहेवियर कम हो जाएगा, तो ये सेल्फिशनेस गुण कहलाता है। इस व्यक्ति, इस चीज़ को देने के लिए एक रूल दिया गया, हैमिल्टन रूल्स जिसको बोलते हैं, जिन्होंने बताया कि अगर आपकी ऊर्जा जो है 50 समाप्त हो रही है, आप 50 कैलोरी ऊर्जा खर्च कर रहे हैं और आपको कहीं पे जाने के बाद 120 मिल रहा है, 120 मिल रहा है, लेकिन आपके कोई रिलेटिव नहीं है या कोई संबंधी नहीं है, ऐसे कंडीशन में या आपको बेनिफिट उससे कुछ नहीं हो रहा है, तो ऐसे कंडीशन में कुछ भी बेनिफिट देखने को नहीं मिलेगा। तो ये चीज़ भी होता है। जेनेटिकल होने पर ALTRUISM ज़्यादा दिखने का होता है, जैसे कोई सन है, कोई ब्रदर है, तो इसमें रिलेटिव जुड़ जाने से ALTRUISM होगा, और जीरो अगर हो गया तो कोई ALTRUISM देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ पे ALTRUISM BEHAVIOUR नहीं प्रदर्शित होगा क्योंकि आप उसको किसी के साथ बांट नहीं रहे। तो अगर बांटते हैं तभी आपका ALTRUISM BEHAVIOUR दिखेगा या सेल्फिशनेस दिखेगा। अब सोसाइटी के लिए क्या होगा, तो सोसाइटी में दो ऑर्गेनिज्म रहने से उनके अंदर कॉपरेशन की भावना होगा, ठीक है, पैरासिटिज्म की भावना होगा, प्रोटेक्शन की भावना होगा, एमेंसलिज्म की भावना होगा, दोनों का सहयोग करना, एक को बेनिफिट होना, दूसरे को दोनों को बेनिफिट होना, ऐसा बिहेवियर देखने को मिलता है। अब है क्या कि अगर सी बराबर अगर 50 दिया हुआ है तो अगर आपके पास बेनिफिट 150 कैलोरी की होती है, तो ऐसे कंडीशन में अगर सन के साथ इसको रिलेट करना है, आर को रिलेटिव बोला गया, तो इसको इस तरह से 50 हुआ, इसको काटने के बाद 75 हो गया, 75 ज़्यादा है तो ऐसे कंडीशन में 50 से अगर कोई ज़्यादा हो तो ये ALTRUISM BEHAVIOUR को दिखाता है। इसके अलावा अब, अब कज़न है, ग्रैंडसन है, तो ऐसे कंडीशन में रिलेशन वन बाई फोर्थ हो जाता है। तो यहाँ पर अगर इससे कम दिखता है तो ये ALTRUISM BEHAVIOUR को शो नहीं करेगा, मतलब ये ALTRUISM नहीं होगा, सेल्फिशनेस होगा।
इसी तरीके से सी अगर हमेशा बी आर बी आर जो होगा वो बड़ा होगा सी से, तो इसके लिए कंडीशन कुछ दिया गया है कि सी बाई बी आर अगर एक इससे इससे ज़्यादा हो एक भी तो ये ALTRUISM दिखाएगा, इससे कम हो तो ऐसे करने सेल्फिशनेस दिखाएगा, और इसका वैल्यू चार से अगर कम होता है तो स्प्लिट फिटनेस को दिखाने का काम करता है। अलग अलग क्वेश्चन है जिसके माध्यम से हम इसको समझे हैं। अब है क्या कि इसका जो ALTRUISM का बिहेवियर है वो देखने को किसमें मिलता है, जैसे विम्पर बैट हो गया, जिसके अंदर क्या होता है ये बैट होते हैं और कुछ ऐसे भी बैट होते हैं जो खाना नहीं खा सकते हैं, तो ऐसे में बैट क्या करते हैं अपने बॉडी से ब्लड को उसके बॉडी के अंदर रेगुलेट कर देता है, तो ये गुण भी परोपकारिता का गुण हो गया। उसी तरह से वर्वेट मंकी होता है, तो वर्वेट मंकी जो हो गया ये अलार्म के माध्यम से सिग्नल देता है ताकि जो जो उसके वंशज है जो वो प्रेडेटर से अपने आप को बच सके, जैसे लियोपार्ड है, स्नेक है, ईगल है, इस सब अपने प्रेडेटर से सुरक्षित रखने के लिए खास को एक परोपकारिता के तरीके से दूसरा जो है उसको देख रेख करता है कि किसी तरह की संकट होने पर तुरंत उसका इन्फॉर्मेशन देता है। ये ऐसा गुण सोशल इंसेक्ट के अंदर भी देखने को मिलता है, एस एंट हो गया, वेस्प हो गया, टर्माइट्स हो गया, बी हो गया, इसके अंदर भी होता है कि एक produced only on the queen, केवल अंडा प्रोड्यूस करने का काम क्वीन करती है जो कि डिप्लॉयड भी होती है, फर्टाइल होती है, मेल केवल हैप्लॉइड होता है। तो ऐसे कंडीशन में क्वीन केवल जो अंडा प्रोड्यूस करने का काम करता है, जबकि फीमेल मेल जो होता है वो वर्कर, उसका काम है केयर करना, पूरा होल लाइफ केयर करने का, तो ये भी एक तरह का प्रोटेक्शन की भावना हो गया। साथ ही साथ वंश बढ़ाने का काम क्वीन कर रही है। Construct producing the nest, nest का बनाना, फूड लाना, उसके अलावा सारा चीज़ों का ध्यान रखना। तो ALTRUISM not support Darwin's natural selection, ALTRUISM Darwin के थ्योरी को सपोर्ट नहीं करता है। डार्विन क्या बोला था कि सर्वाइवल भी होगा, रिप्रोडक्शन चांस इंक्रीज होगा। वर्वेट मंकी ये इसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल के रूप में माना गया है। कुछ पर्सन जैसे ALTRUISM would jump in and try to save him, अगर कोई डूब रहा है और उसको डूबने के वाले को जंप करके बचा लिया गया तो यहाँ ALTRUISM BEHAVIOURB देखने को मिलता है। इसके अलावा सेल्फिश इंडिविजुअल वुड, सेल्फिश जो होगा उसके अंदर ऐसी गुण देखने को नहीं मिलेगा। ALTRUISM act decrease the decrease the alternate change of survival of some amount which cannot cause C for cost. It is tree the chance of survival to recipient. जैसे सी हमेशा होना चाहिए, जो बी बी आर जो होना चाहिए वो हमेशा सी से बड़ा होना चाहिए, तभी आपको बेनिफिट दिखाई देगा। यहाँ पर दिया गया C of cost of incurrent, B हो गया बेनिफिट ऑफ रिसिप्ट और आर हो गया रेडनेस या जो रिलेशनशिप है उसके बारे में दिखाता है, किसके बीच में रिसिपिएंट है, किसके किसको ऊर्जा दे रहा है, ये चीज़ कहलाता है। तो ये ALTRUISM के बिहेवियर फादर सन के बीच में रिलेशन को वन बाई टू से दिखाया गया या जीरो पॉइंट फाइव से।
और उससे दूर का रिलेशन होगा तो उसमें वन बाई एट का रिलेशन दिखाया जाता है। ग्रैंड फादर ग्रैंडसन है तो one by four zero point five से दिखाया जाता है। तो ये सारा चीज़ जो हो गया, ये ALTRUISM के रूप में जाना जाता है और इस तरह से हम ALTRUISM को इस तरह से ध्यान देते हैं, समझते हैं। तो आशा करते हैं कि आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है। अगर आपको समझ में आया तो आप जो है अपने कमेंट बॉक्स में हमको लिख के बताएंगे कि किस तरह से आपको जो है ये टॉपिक ठीक लगा है और इसके लिए फिर हम आगे जो है इसी तरह के वीडियो को लाते रहेंगे। Thank you for watching me.